Hello students, this is Mala and welcome to my channel Study with Mala ma'am. Students कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी अपने घरों में हैं और सेफ हैं। स्टूडेंट्स आज का ये नोटिफिकेशन उन स्टूडेंट के लिए है जिन्होंने अभी जो है ट्वेल्थ का एग्ज़ाम क्रॉस किया है। अब ट्वेल्थ का एग्ज़ाम क्रॉस करने के बाद उनको एडमिशन लेना है, तो ये जो है आप लोग के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन है। अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय बिलासपुर ने जारी किया है कि जो हमारे BA,B.Com,B.Sc की फर्स्ट जो है फर्स्ट ईयर के एडमिशन जो हो गई है वो स्टार्ट होने जा रही है। तो स्टूडेंट्स ये नोटिफिकेशन आज ही के दिन जारी हुआ है चार अगस्त 2020 से। तो मैं आप लोग को पढ़ के इनके पॉइंट्स जो है वो आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय बिलासपुर ने शैक्षिक सत्र 2020-21 में विश्वविद्यालय शिक्षण विभाग एवं संबद्ध महाविद्यालयों में स्नातक स्तर के प्रथम वर्ष प्रथम सेमेस्टर में छात्रों के ऑनलाइन पद्धति से परीक्षा हेतु फॉर्म भरने की तिथियां निम्नानुसार निर्धारित की है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आप देख सकते हैं जो डेट है हमारा जो है ये फर्स्ट फर्स्ट ईयर और फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए है, उन्हीं का रजिस्ट्रेशन के लिए है। तो जो स्टार्ट है वो पाँच अगस्त से स्टार्ट है और जो है पच्चीस अगस्त तक चलेगा। ठीक है, तो पाँच अगस्त से पच्चीस अगस्त तक आप जो है रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। और यहाँ पे नीचे जो नोटिस दिया हुआ है वो देख लेते हैं। ऑनलाइन माध्यम से प्रवेश आवेदन पत्र भरने तथा प्रवेश संबंधित समस्त प्रक्रियाएं कोविड नाइन्टीन के नियंत्रण एवं रोकथाम के लिए शासन द्वारा समय-समय पर जारी निर्देशों का पालन करते हुए किया जाना सुनिश्चित करें। तो आप जो है ये नोटिस देख लीजिए जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये जो इससे आपको पता चल जाएगा कि आपको फॉर्म कैसे फिल करना है। तो सबसे फर्स्ट बात कि जो फॉर्म का मोड है वो ऑनलाइन है। ठीक है, आपको ऑनलाइन ही फिल करना है। प्रवेश पत्र, प्रवेश आवेदन पत्र केवल ऑनलाइन माध्यम से ही किया जा सकेगा। किसी भी परिस्थितियों में अन्य माध्यम से आवेदन पत्र स्वीकार नहीं होंगे तथा इस हेतु छात्रों को महाविद्यालय या विश्वविद्यालय आने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है बच्चों, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये ऑनलाइन ही करना है। विश्वविद्यालय द्वारा विकसित प्रवेश संबंधित ऑनलाइन पोर्टल पूर्णतः मोबाइल फ्रेंडली है। ठीक है, आप अपने मोबाइल से इसे भर सकते हैं, इसलिए आ, मतलब आपको इसमें साइबर कैफ़े भी जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ठीक है स्टूडेंट्स, ऑनलाइन आवेदन करते समय छात्रों को अपना फ़ोटो और सिग्नेचर, ठीक है, इनको आपको अपलोड करना है। और छात्र अपना जो है वो mobile number, WhatsApp number, email ID का ही उपयोग करें स्वयं का। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर आपके पास स्वयं का फ़ोन है, ठीक है, तो आप अपना पर्सनल नंबर ही दें और व्हाट्सअप नंबर दें और ईमेल आईडी जो है आप अपना पर्सनल ही दें।
अन्यथा स्थिति में छात्र स्वयं ही जिम्मेदार होंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप अपने पेरेंट्स का दे सकते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर आपको कोई भी मैसेज आता है, कोई भी कंफर्मेशनल मैसेज आता है तो वो आपको मिले, ठीक है। अब स्टूडेंट अब देखते हैं कि इसमें जो है फॉर्म के लिए फ़ीस कितनी रखी गई है। तो स्टूडेंट्स जो है इसके लिए सिर्फ फिफ्टी रुपीज़, पचास रुपये का शुल्क निर्धारित है, जो कि आपको ऑनलाइन ही पे करना है, ठीक है। छात्र इस शुल्क के साथ असीमित संख्या में वरीयता क्रम के अनुसार पाठ्यक्रमों तथा महाविद्यालय हेतु आवेदन कर सकता है, ठीक है। स्टूडेंट सिर्फ फिफ्टी रुपीज़ का आपको फ़ीस पे करना है और आप जो है, जो है आपकी आवेदन स्वीकार कर ली जाएगी। छात्र लॉगिन करके अपने फॉर्म का प्रिंट कर भी निकाल सकते हैं, ठीक है। स्टूडेंट जब आपका फॉर्म जो है वो फिल हो जाता है, फिर आप उसे लॉगिन करके प्रिंट आउट ले सकते हैं। और एक चीज़ और आगे का देखते हैं अपन, छात्र द्वारा विकल्प तौर पर भरे गए पाठ्यक्रमों तथा महाविद्यालय के आवेदन की अंतिम तिथि तक छात्र द्वारा स्वयं की जा सकती है। अगर आप लोगों ने कुछ सब्जेक्ट चॉइस किया है, ठीक है, अगर आपको उसमें परिवर्तन करना है, चेंजेस करना है, तो आप जो है लास्ट डेट से पहले आप खुद जाकर उसमें चेंज कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स अब आपको फॉर्म फिल कहाँ से करना है, तो यहाँ पे साइट मेंशन है आवेदन पत्र के लिए, जो साइट जो वेबसाइट है आप देख सकते हैं, यहाँ पे है W W W dot Bilaspur university dot A C dot in, ठीक है। तो स्टूडेंट आपको इसी वेबसाइट पे जाना है और आपको वहाँ पे जो है admission two thousand twenty twenty one में आपको क्या करना है, क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको फिर जो है वो उस फॉर्म को फिल करना है, जो जो आपके डिटेल्स जो मांगे गए हैं उनको जो है आपको देना है। आगे देखते हैं स्टूडेंट्स, आगे क्या कहा गया, निर्धारित अंतिम तिथि के पश्चात प्रावीण्य सूची संबंधित महाविद्यालय, विश्वविद्यालय शिक्षण विभागों द्वारा जारी की जाएगी। छात्रों को संस्था के निर्देशानुसार निर्धारित शुल्क जमा कर प्रवेश लेना होगा। तो स्टूडेंट्स आप फॉर्म फिल कर देंगे, उसके बाद जो है वो मेरिट लिस्ट बनेगी और मेरिट लिस्ट के बेस पे जितनी सीट होंगी उतने स्टूडेंट को एडमिशन के लिए मतलब दिया जाएगा। और स्टूडेंट्स ये भी हैं कि उसके बाद आपको एक डेट दिया जाएगा और उस डेट के अंदर ही आपको एडमिशन लेना है, ठीक है। आगे देखते हैं, संबंधित संस्था में प्रवेश उपरांत छात्रों को विश्वविद्यालय के वेब पटल में जाकर ऑनलाइन माध्यम से निर्धारित नामांकन शुल्क तीन सौ रुपये जमा करना अनिवार्य है। तत्पश्चात ही संबंधित संस्था में प्रवेश मान्य होगा। नामांकन शुल्क न जमा होने की स्थिति में प्रवेश अमान्य होगा। स्टूडेंट्स, आपको पता है कि आप किसी भी नए नए यूनिवर्सिटी में इनरोल होते हैं तो आपको एक इनरोलमेंट नंबर की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो आप इस बार फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले रहे हैं तो आपको भी अपना जो है इनरोलमेंट जो है इनरोलमेंट फ़ीस देना पड़ेगा, ठीक है। इसमें थ्री हंड्रेड रुपये फ़ीस है। आप एडमिशन ले लिए हैं, उसके बाद जो है आपको साइट पे जाकर अपना जो है नामांकन करवाना है, नामांकन शुल्क जमा करना है। अगर वो शुल्क जमा नहीं होती तो आपका एडमिशन मान्य नहीं होगा। ओके स्टूडेंट्स, एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया है आप लोग के लिए, आप देख सकते हैं triple eight double nine two eight six four eight. तो आप देख लीजिए यहाँ पे, अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप इस पर कॉल कर लीजिएगा। यहाँ पे ये नंबर है, ठीक है, आप देख लीजिए triple eight double nine two eight six four eight. Okay student, और इसके लिए टाइम भी है, ठीक है, कार्य जो कार्यालय का टाइम होता है उसी टाइम पे आप कांटेक्ट करिए, ज़्यादा बेटर होगा। ईमेल के लिए भी साइट दी हुई दी हुई है help desk at the rate Bilaspur university A C dot in. Okay student, उसके बाद जो दिया गया है, जो आपका जो पंजीयन होगा वो बारहवीं के परीक्षा परिणाम के अनुक्रमांक रोल नंबर के आधार पे ही पंजीयन होगा, ठीक है। तो आपको जो है बारहवीं का रोल नंबर डालना है पंजीयन में, ठीक है। इसके अतिरिक्त जो हो सभी प्रकार के आवेदकों को प्रवेश पंजीयन मैनुअल प्रक्रिया से करना होगा, ठीक है स्टूडेंट। और उसके बाद जो ये जो बताया गया है प्रवेश प्रक्रिया जो है केवल स्नातक प्रथम वर्ष के लिए है। स्नातकोत्तर तथा प्रथम सेमेस्टर के प्रवेश हेतु ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पृथक अधिसूचना के माध्यम से जारी की जाए। ये सिर्फ और सिर्फ जो है स्नातक के लिए है, ठीक है, स्नातकोत्तर के लिए नहीं है, सिर्फ ग्रेजुएशन वालों के लिए है जो फर्स्ट ईयर में जो अभी एडमिशन लेना चाहते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो आप ये सारी नोटिफिकेशन आई होप आप लोग को समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो मैं डिस्क्रिप्शन में जो अपने चैनल का एक लिंक शेयर कर रही हूँ, आप उससे ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम का लिंक है और आप मुझे वहाँ मैसेज करके पूछ सकते हैं आपको जो भी डाउट है, या फिर आप मेरे कमेंट सेशन में पूछ सकते हैं मुझसे। तो आप लोग के लिए ये नोटिफिकेशन है और मैं इसका पीडीएफ भी आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे देती हूँ इसका लिंक। अगर आप लोग को क्लियर दिख रहा है तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही था। इससे रिलेटेड और भी कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं आप लोग को ज़रूर इन्फॉर्म करूँगी। ओके स्टूडेंट्स, अगर आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Okay, thanks thanks for watching.